दोस्तों, जैसा मैं यहाँ ज़्यादातर कुट्टी काटता हूँ तो आपने देखा होगा कि अभी जो है हमने इस पर कवर नहीं लगा रखा, क्योंकि नई मशीन थी तो कई बार इसमें टूट फूट होगी तो उस वजह से थोड़ा सा हमें ये लगा कि अभी इस पर हम ज़्यादा सामान नहीं लगाते, क्योंकि दोस्तों कवर लगाएँगे वो फिर खोलना पड़ेगा। तो इस चक्कर के चारों तरफ़ लगाना था मुझे फाइबर की सीट का। तो दोस्तों अभी उन्होंने लगाया तो सामने चारा ना जाए वो कट्टा लगा रखा है वहाँ वहाँ एक वो लगा देते हैं जो कि मैंने परमानेंट, क्योंकि दोस्तों अगर मैं इसे बिल्कुल अलग हटने वाली लगा दूँगा तो ना तो ये कपड़ा मिलेगा, ना ये लकड़ी मिलेगी, ना ये रस्सी मिलेगी। तो दोस्तों इसका क्या है, ये हम हमारी जो भैंस के छोटी कटिया हुई थी उसकी मैंने पट्टी किसी पेटी में आई थी ये पट्टी, इसका मैंने देखो वो रहा गले का ये रहा, इसका ये बाँध दिया था, ये असेंबली यहाँ बना दी, फिर ये कपड़ा ऐसा कर दिया यहाँ से हट के, ये कपड़ा ऐसा मैं यहाँ का यहीं ऐसे इसके पीछे रख देता हूँ डेली, तो चारा आगे नहीं जाता। फिर इसे उठा के ऐसे के ऐसे यहाँ से आप देखें ये लकड़ी जो है यहाँ लगा देते हैं इसमें, और इसे लेते हैं यहाँ से, और इसे फिर से यहाँ से लेते हुए यहाँ दबा देते हैं। तो दोस्तों ये जो है हमारा काम करता है इस तरह से, सामने का चारा रोकता है। और दोस्तों ये आज जो है ट्रैक्टर हटा हुआ है, तो इसकी युक्ति मैं ऐसा बना देता हूँ कि ये एक फिटिंग की प्लास्टिक की ये है, तो ये इस पर टिक गई यहाँ, ये देखो अलग होगी इस पर से यहाँ से, तो ये अब मुझे इस पर टिकानी है तो मैं इसे यहाँ दबा दूँगा, देखो ये इस पर टिक गई यहाँ ऐसे, और इस पर मुझे सामने पल्ली लटकानी है, पल्ली इसलिए लटकानी है कि ये चारा फेंकेगी यहाँ से, तो इसे हम यहाँ लगा देंगे। तो दोस्तों वो जो एक बहुत टाइम पहले आपने पता नहीं वो कहावत सुनी नहीं सुनी, वीडियो में पता नहीं हमने उसका जिक्र करा नहीं करा, हवा से हथियार बनाने वाली बात कि जिस दिन इंसान जो था गति और एयर प्रेशर और इन चीज़ों को समझ गया था, उसी दिन तो साइंस का आविष्कार हो गया था। और दोस्तों ये तो जहाँ हम रहते हैं भारत भूमि में, यहाँ तो ये हजारों साल पहले हो गया था, और अगर उस तक के भी दस्तावेज मिलते हैं तो वो वहाँ से ये पता चलता है कि उनसे और भी बहुत साल पहले हो गया था। तो दोस्तों भारतवर्ष भूमि से, भारत भूमि से ही टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया में फैल ली। लेकिन अब हम क्या करते हैं, हर चीज़ में विदेशी बताते हैं कि ये हमने अमेरिकन टेक्नोलॉजी ले ली, ये इंग्लैंड वाली ले ली, ये वहाँ की ले ली। हम इंडिया की कभी बात नहीं करते, क्योंकि इंसान जहाँ रहता है वहाँ की वैल्यू कभी नहीं करता। जिस घर में रहता है उस घर के अपने बड़े बुजुर्गों को और अपने भाई बंधुओं को कभी प्यार मोहब्बत से रहता उनके साथ में, ना उनके कभी इज्जत का, बाहर वालों की इज्जत बहुत करता है। तो दोस्तों इसी तरह की युक्तियाँ बनाने में मुझे बहुत मज़ा आता है, क्योंकि हमारे जो पूर्वज रहे उन्होंने यही बात बताई थी कि तुम अपनी जो है आदत, अपनी इच्छाओं पर काबू रखना, नेक नियति मंजिल आसान।
और नेकी के रास्ते पर चलना, हमेशा ईमानदार रहना तो तुम्हारा जो है ऊपर वाले की कृपा ऐसी होगी कि हवा से हथियार बना लोगे आप। तुम्हें कभी अपना जो है निजी हथियार रखने की ज़रूरत नहीं पड़ने की, हवा से हथियार बनाने वाली बात है। तो दोस्तों बात वही है कि हमारे पास में युक्तियाँ रहती हैं, लेकिन हमारे आसपास में सब कुछ रहता है, आँखों का आगे भी रहता है दोस्तों, फिर भी हम उसे नज़रअंदाज करते हैं। अब मैं एक बार ये असेंबली बना लूँ पूरी, उस पर टिका के उसे नीचे बाँध देंगे, उसके ऊपर पल्ली टांग देंगे, तो ये चारा हमारी इतनी जगह में रहेगा यहाँ। तो ये एक बार मैं बना के आपको दिखाता हूँ, उसे भी सेट करता हूँ यहाँ से, तो देखें फिर इतनी जगह में रहेगा। दोस्तों ये सब काम करने में मुझे मज़ा बहुत आता है, टिंग टोंग, क्योंकि इंटर तक मेरे पास पीसीएम थी, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ। दोस्तों ये बना दी है। अब जो चारा कटेगा वो इतनी जगह में रहेगा, वो पूरी इस जगह में नहीं फैलेगा, जो थोड़ा बहुत ऊपर से उड़ कर आ जाएगा उसे भी देखेंगे। <laughs> तो दोस्तों ये असेंबली ऐसी है कि परमानेंट नहीं है, इसे आप कभी भी हटा सकते हो, और इसी में से आइडिया से आइडिया निकलते हैं। अब दोस्तों कुछ लोग तो ये कह देंगे कि भैया आप बिना सिर पैर की बात करते हो। अब जिस दिन ये चीज़ समझ में आ गई उस दिन आपको जो है ना पूरा जैसे एरोप्लेन एयर प्रेशर को समझते हुए किस तरह से उसके मोटर इंजन बनाए गए और किस तरह से इतने भारी भरकम चीज़ को हवा में उड़ा दिया, वो आपको सारी चीज़ें ऑटोमेटिक किताब आपके सामने पन्ने माइंड में पलटते चले जाओगे। दोस्तों आपका माइंड वो चीज़ है जो पूरी दुनिया कंट्रोल करता है, और अब तो आपके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, तो आप क्या क्या कर सकते हो सोच के देखो। अगर आप अपने विचार इंटरनेट पर डालने लगो, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब, छोटी छोटी वीडियो के माध्यम से, तो आप जो है इसमें अपने विचार दुनिया को दे सकते हो। आपके विचार से कोई डिप्रेशन से निकल सकता है, आपके विचारों से कोई इम्प्रेस होकर एक नई खोज हो सकती है, किसी का जीवन बच सकता है, किसी का जीवन आसान बन सकता है। तो दोस्तों ये ऐसी चीज़ें हैं कि जो छोटी-छोटी चीज़ों से हमें बहुत बड़े-बड़े कॉन्सेप्ट खोलती हैं। एक बहुत बड़ी, एक विशाल एक लाइब्रेरी सी खुल जाती है, जहाँ एक से एक विचार जो सोच के किताबें लिखी गई हैं वो खजाना खुल जाता है। तो दोस्तों ये ऐसी चीज़ें हैं कि आप जो है इन चीज़ों से, और जैसे बुग्गी में गोबर है, ये फटे पुराने कट्टे वट्टे से मैंने लगा रखे हैं, इनमें जो है पूरे जीवन का सार छुपा हुआ है। लेकिन हम देखते हैं आँखों से भी कभी देखते नहीं, इसीलिए तो कहते हैं कि आँख वाले अंधे, अंधा ही अंधा नहीं होता दोस्तों, आँख वाले भी अंधे होते हैं, कभी नहीं देखते वो आँख खोल के। तो दोस्तों कुट्टी काट लेते हैं, टिंग टोंग। दोस्तों चारा कट गया है, असेंबली भी यहाँ से सारी हटा दी है और बिल्कुल साफ कर दिया है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये देखें चारा पानी दोस्तों इसे भी बिल्कुल ताज़ा चारा कर दिया है, और जो थोड़ा थोड़ा ताज़ा और थोड़ा बासी चारा जो था दोस्तों, इसे एक बाल्टी जो है डंगा चूरी चौक कर खल डाल दिया है। तो दोस्तों ये इसे साफ़ कर देगी बिल्कुल फिट फोर। तो दोस्तों आज जो है इसके, मैंने इसके दोस्तों दो बार दवाई लगाई है। तो छोटी छोटी कलीली, बड़ी छोटी बड़ी छोटी इतनी है इसकी गर्दन पे कि छत्ते के छत्ते हैं। और दोस्तों ये खुजाती है, खोर में भी खुजाती है और पैरों से भी। तो अरुण भाई जो हैं, जो डॉक्टर कुलबीर ताऊ जी के बेटे हैं बीच वाले, अरुण भाई, उन्होंने जो है वेट वाला ही वो कर रखा है डॉक्टरी, तो वो पशुओं को देखते हैं। तो वो शाम को आते हैं, दिन में तो वो अपनी ड्यूटी पर जाते हैं, तो खेती बाड़ी भी करते हैं। और मनोज भाई पाइपलाइन का काम करते हैं, वो भी खेती बाड़ी करते हैं। और जो छोटा भाई है वो फिर घर का काम देख लेता है। तो दोस्तों तीन भाई हैं, तो बीच वाले भाई हैं अरुण डॉक्टर साहब। अब थोड़ा कुलबीर ताऊ जी थोड़े बुजुर्ग हो गए, तो अरुण भाई आते हैं। तो दोस्तों वो कह रहे थे कि टिक्का ही लगाना पड़ेगा, जो वो स्किन में लगता है। तो दोस्तों टिक्का ही लगवाएंगे इसके, क्योंकि बहुत ज़्यादा दवाई लगानी ठीक नहीं दोस्तों, ये चाट लेती है, तो मुझे इसका डर सा रहता है। तो दोस्तों यहाँ से साफ़ सफाई करके चल रहे हैं दोस्तों, खाट पर नहीं लेट रहे हैं। एक बार खाने के लिए आवाज़ लग गई है दोस्तों, खाना खा के फिर ट्रैक्टर छोड़ के बुग्गी में जोड़ देंगे, फिर बच्चों को ला के जब खेत में चलेंगे। टिंग टोंग। दोस्तों मैं खाना खा के ऊपर से आ गया हूँ और आप भी खाना खा लें। दोस्तों कढ़ी बन रही थी, तो अब जो है पहले बच्चों का टाइम हो गया, बच्चों को लेकर आते हैं, फिर दोस्तों ट्रैक्टर छोड़ के बुग्गी लेकर चलेंगे। टिंग टोंग। दोस्तों बच्चे बच्चे आ गए हैं और देखो अम्मा से कैसे, अपनी अम्मा से दोनों बच्चे कैसे प्रेम कर रहे हैं। भाई वाह, कितने प्रेमी, कितने सीधे बच्चे हैं ये प्रेमी बच्चे। टिंग टोंग। दोस्तों गेट बंद कर लेते हैं। दोस्तों अब एक बार जो है ये टीलर छोड़ देते हैं पीछे, क्योंकि गाड़ी भी आने वाली है, बबलू भाई और पापा जी आने वाले हैं। टीलर छोड़ दिया है, ये अलग कर दिया है यहाँ से। अब इसे जो है अंदर वहाँ बुग्गी के पास में खड़ा कर देते हैं। दोस्तों ट्रैक्टर पर से उतर लिए हैं, चाबी निकाल लेते हैं भाई, इसे जो है चलते हुए जोड़ लेंगे इसमें। और यहाँ दोस्तों पशु चारा वारा खा के फिट हैं। एक बार इन्हें फिर से एक एक बाल्टी पानी दिखाते हैं। और दोस्तों ये जो घर का सकेरन होता है हमारा, जो कूड़ा होता है, वो वापस हमारे खेत में जाना जरूरी क्यों है? ये देखें, ये खेत की मिट्टी आई थी टीलर में लग के, ये यहाँ गिर गई है। अब इसे झाड़ू लगा के फिर से बुग्गी में डाल देंगे और ये फिर जो है गोबर के साथ में मिल के जाके खेतों में चली जाएगी। इसलिए अपने घर का कूड़ा कभी भी बाहर नहीं फेंकना चाहिए। तो ये जो है एक तरह का दोष हो जाता है, जो कि हमारी मृदा शक्ति जो है हमसे दूर चली जाती है, इसलिए किसी भी रूप में जाए, चाहे पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट ही जाए, लेकिन ये खेत में ही जानी चाहिए। तो दोस्तों ट्रैक्टर खड़ा कर दिया है। अब बस पापा जी और बबलू भाई आएँगे, खाना वाना वो खा लेंगे, थोड़ा बहुत रेस्ट कर लेंगे दोस्तों, फिर इतना जो है फिर खेत में चलेंगे। एक बार ये थोड़ी परेशान है, थोड़ा थोड़ा पानी पिलाते हैं ना। टिंग टोंग। दोस्तों आ गई है गाड़ी भी। दरबान यहाँ हाजिर है। दरबान गेट खोल रहा है। अंदर आ सकते हैं। पूरी गाड़ी घुमा दें। एंड पापा जी मुस्कुराए हैं, जैसे मम्मी जी इतने दिन बाद आई हैं, टिंग टोंग। तो बबलू भाई जैसे मम्मी आई तो एकदम से कैसा लगा?
घर भरा था।
हाँ जैसे एकदम बोरी सी भर जाग रहे ऐसे हमारा घर भर गया। ये ये। भाई वाह, प्रेम।
भाई मम्मी
पापा का मुँह देखो, ये।
पापा भी लज्जी होगी।
मम्मी ने आराम करा दाव तुम्हारी। मुझे ना, मुझे तो बताओ, तुमने क्या हल चलाया? ट्रैक्टर ने गेंचा डीलर तो।
पापा अब बताऊँगे मम्मी को बात सारी मैं तेरे लोंडो ने मेरे को पाँच मिनट ट्रैक्टर चलवाया।
हाँ। हाँ मुझे साड़ा ने नहीं मुझे नहाने को कहा मुझे हजामत को गया
मुझे दावत में लेके गए। नाने नाने का तो फ़ायदा।
नहीं कहा मतलब कहना नहीं चाहिए था।
कहना अंशी का अंशी नहीं कह रहा था कल मैं अम्मा को देखते हुए तो मुस्कुराऊँगे धीरे धीरे।
हाँ। पापा जी खाना।
एकदम।
ट्रिंग एकदम रेडी चलो तो खाओ तो। तो दोस्तों टाइम देखें आप तीन बजने वाले हैं। वे तो बेचारे एकदम ही चले गए छोड़ के मम्मी को। दोस्तों <clears throat> यही बस बहुत दिनों में मम्मी आई तो मम्मी के साथ में बैठे रहे, बातचीत करते रहे, खाते पीते रहे। तो दोस्तों फिर जा नहीं पाए ट्रैक्टर लेके। अब दोस्तों कल ही चलेंगे, शायद गन्ने भी कल ही भरे जाएँगे। और दोस्तों मैंने थोड़े यहाँ लोट भी लगा लिए थे। और दोस्तों ये पल खोलना था, लेकिन दोस्तों इतनी ठंड हो गई है दोबारा से। अब दो दिन से इतनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है, पाला पड़ रहा है बहुत बढ़िया। तो दोस्तों एक बार खेत में राउंड लगाने चल रहे हैं। हो तो गया अंधेरा ही, टिंग टोंग दोस्तों। <clears throat> दोस्तों ये देखें अब जो है गंगा स्नान से आने के बाद में अभी उनना ही है। अच्छा डेली घुमा रहा?
हाँ जी।
बढ़िया, पूरी बात मान रहा? चलो तो हाँक दे हाँक दे हाँक दे। कोई बात नहीं दोस्तों, बहुत ही जेवड़े का बढ़िया और बहुत ही अच्छा कटड़ाई निकला।
खेत में आ गए हैं और ये देखते हैं पेड्डी का खेत बिल्कुल खाली हो गया है कोना। ये इन्होंने छोल छाल के सब दाब के चले गए हैं और इस बुहेर के खेत में यहाँ इसमें छोल लग गया यहीं कहीं बयालीस इंची ट्रेंच में सड़क के पास में, कॉलोनी के पास वाले में। ये देखे चंदा मामा भी आ गए हैं। और दोस्तों अब चक में अंदर की तरफ़ चलते हैं, उधर राउंड लगा के आते हैं। तो दोस्तों आज जो है <clears throat> बुहेर गन्ने में छोल आ गया, कल इसकी ट्रॉली भरेंगे। गन्ने काटे हैं इन्होंने, कुछ चुलाई भी करी है अंदर अंदर। अब ये धोरा यहाँ से वहाँ तक कट के ये ट्रॉली हक्की ही पूरी हो जाएगी। फिर दोस्तों तेरह दो सौ पैंतीस की एक अलग से ही ट्रॉली छोड़ लेंगे पूरे की पूरी। कितनी पूलियों में कितने गन्ने हुए ये अंदाज़ा लगाएँगे उसका। किंग टोंग। और दोस्तों जैसे ही मैं जरा सा आगे चला, ये इस कोने पर तो यहाँ काट ही रखे हैं, बीच में थोड़े गन्ने छोड़ रखे हैं, फिर यहाँ काट रखे हैं। ये तो शुक्र हुआ इन्होंने पैंतीस का डोड़ा छोड़ दिया। अब ये इधर सोलह खूड हुए हैं तेरह दो सौ पैंतीस के, जो हमने फावड़े से बोया था। तो दोस्तों ये दोहरा दोहरा कटवा के जो है पोगे छोड़ रहा है वैसे मिंदर बढ़िया। लेकिन दोस्तों छुलाई के दौरान टूटते हैं, लेकिन फिर भी छूटने ज़रूरी हैं। अगर एक पौधा भी खड़ा रह जाता है तो उसके नीचे झुंड आ जाता है पूरा। तो <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ ट्वेल्व पर राउंड लगा दिया है। ये देखा फिर से जो पाला लगने से ये जूड़ा जूड़ा मतलब झुंड, अट्ठानवे ज़ीरो चौदह का पेला पड़ गया था। अब ये फिर से हरा हो गया है, फिर से चल पड़ी है गोभी इसमें। तो थोड़ा दोस्तों टेढ़ा हो गया है, लेकिन कोई नहीं, वैसे खड़ा रहेगा। और <clears throat> अब दोस्तों इसमें जो है नई नई वैरायटी ला के बोएँगे तो वो भी आपको दिखाएँगे जो जो बीज ला के बो रहे हैं। दोस्तों ज़्यादातर तो कोशिश यही करेंगे जो शुगर मिल में बीज पास हैं वही बोए जाएँ। लेकिन दोस्तों अच्छी बढ़वार के बीज, जैसे इसके अट्ठानवे ज़ीरो चौदह की बढ़वार अच्छी है और कटाई छिलाई में थोड़ा कैडा है, तो कई बीज इसी की तरह के ऐसे आ रहे हैं कि जो कटाई छुलाई के बहुत अच्छे हैं, इसी की तरह लंबे बढ़ते हैं, मोटे मोटे गन्ने हैं उनके। पी बी पचानवे ग्यारह ज़ीरो पंद्रह और ये बत्तीस तैंतीस चौंतीस करके हैं उनके नंबर। तो मतलब बहुत सारे बीज हैं ऐसे कि जो बोने लायक हैं, अच्छे बीज हैं। तो दोस्तों अगर वो नहीं भी जाते हैं शुगर मिल में, तो दोस्तों हम ये चाह रहे हैं कि अपना 200-300 मीटर गन्ना इस साइड में, ये जो क्यारी है, इसमें ऐसा रख लें कि जो हमारा वो हो जाए, क्या बोलते हैं उसे, ऑर्गेनिक गन्ना मतलब हो जाए, जिसे हम काट के चूक लें। क्योंकि दोस्तों गन्ने का रस एक ऐसी चीज़ है जो कि लीवर के लिए सबसे बड़ा टॉनिक है। अदरक डाल के पी लो, पुदीना नींबू निचोड़ लो उसमें, और उसकी जो है आप पका के गुड़ बना लो, शक्कर बना लो, चावल के साथ में उसकी खिचड़ी बना लो मीठी। तो दोस्तों ये ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो कि गन्ने के रस में बनाई जा सकती हैं, खाई जा सकती हैं। और सबसे बढ़िया तो सिकरान रहती है कि जो मट्ठा है हमारा, मट्ठे को छान लो और उसे गन्ने के रस के साथ में मिला लो और उसे जो है सिकरान बना के पियो, तो वो बहुत ही पावरफुल टॉनिक है शरीर के लिए। पहले कोल्लुओं पे सिकरान सब पीते थे, जो कि मट्ठे में गन्ने का रस मिला के पीते हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं, जंगल में कोई नहीं है, सब जा चुके हैं। मैं भी दोस्तों घूम घाम का आ गया हूँ सब जगह, तो सब जगह फिट है। दोस्तों दो तीन दिन बारिश और गर्मी, जो मौसम जो गर्म होता है उसी से बारिश आती है, तो वो ज़्यादा तो बारिश हमारे यहाँ हो नहीं पाई, लेकिन मौसम गर्म रहा, हवा बंद रही और दोस्तों फिर से वही ओरिजिनल मौसम आ गया जो मौसम चल रहा था, सूखी सर्दी का। बहुत ज़्यादा सर्दी है, अपने आप को बचाएं, टाइम से खाना पीना रखें अपना, नहाने का टाइम जो है दोपहर से पहले ही रखें, और जो है कपड़े एकदम से ज़्यादा हल्के ना करें, कपड़े ठीक ठाक पहनते रहें, और जो है रात में भी अपने अच्छे मजबूत कपड़े पहनकर और ओढ़ कर सोएं, क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा ठंड है रात में, बहुत ठंडी हवा है, शीतलहर, फिर से दोबारा से पहाड़ों पर फिर से बर्फ़ है, तो अपना ध्यान रखें। चलते हैं घर, टिंग टोंग। दोस्तों घर पहुंच गए हैं और <coughs> बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है दोस्तों, तो इसलिए ऊपर चल के पल वल डाल रहे हैं और इन्हें गायों को थोड़ा सा चारा पानी और कर लेते हैं, पानी वानी पिला देते हैं इन्हें। टिंग टोंग।